मेरे प्रिय मित्रों, नमस्कार। आज 9 जून 2020 है और आज के इस AFEIS के लाइफ मैनेजमेंट में मैं डॉक्टर विजय अग्रवाल आप सभी का हार्दिक रूप से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज मैं व्यक्ति के बारे में बात न करके व्यक्तियों के समूह के बारे में बात करने जा रहा हूँ, जिसे आप समुदाय के नाम से जानते हैं, कम्युनिटी के नाम से जानते हैं। दरअसल आज भोपाल के अखबार में एक बहुत अच्छी खबर छपी है और यह खबर गुजराती समाज के बारे में है। तो पहले तो मैं वो खबर बता दूं, इसके बाद हम आगे बात करेंगे। भोपाल का जो गुजराती समाज है उसने तीन बहुत खूबसूरत निर्णय लिए हैं। पहला निर्णय इसने ये लिया है कि समाज में अभी जो ऐसे लोग हैं जिनका रोजगार लॉकडाउन के कारण छीन चुका है, जा चुका है, उन्हें समाज हर व्यक्ति को पाँच से साढ़े सात हजार रुपए प्रति माह देगा। पाँच से साढ़े सात हजार रुपए ऐसे लोगों को जिनके पास अभी रोजगार नहीं रह गया है। ये पहला निर्णय है। जो दूसरा निर्णय है दोस्तों वो ये है कि बहुत से ऐसे भी हैं जो व्यापार कर रहे थे, लेकिन इन दो तीन दो ढाई महीनों के बीच में उनका व्यापार लगभग लगभग बंद हो गया है और उन्हें अब अपना व्यापार शुरू करने के लिए आर्थिक मदद चाहिए। तो या तो वो बैंक के पास जाएं या फिर समाज के पास जाएं। तो दोस्तों, उन्हें समाज के पास भी जाने की जरूरत नहीं पड़ी है, समाज खुद उनके पास आया है और यहाँ के गुजराती समाज ने ये फैसला किया है कि जिनका व्यापार रोजगार बंद हो गया है उन्हें दस से पंद्रह हजार रुपए बिना ब्याज के दिए जाएंगे। बिना ब्याज के दस से पंद्रह हजार रुपए उन्हें उपलब्ध कराए जाएंगे। जो तीसरा निर्णय लिया गया है वो यह है कि बहुत से ऐसे मध्यम वर्गीय गुजराती समाज के लोग हैं या निम्न वर्गीय हैं जिन्होंने बहुत कुछ चीज़ें लोन पर ले रखी थी, जैसे कि टू व्हीलर ले रखा है, कूलर ले रखा है, फ्रिज ले रखा है। तो अब चूंकि कमाई नहीं हो रही है तो वो लोन का भुगतान नहीं कर सकेंगे, तो ऐसे लोगों की भी मदद की जाएगी और उन्हें दस हजार रुपये दिए जाएंगे ताकि वे अपने लोन का भुगतान कर सकें। लेकिन इसी के साथ ही साथ एक और भी महत्वपूर्ण निर्णय है जो इन तीनों निर्णयों के बारे में है। और दोस्तों वह यह कि जो भी इन्हें धन दिया जाएगा इनके लिए आवश्यक नहीं है कि वह वे इस धन को लौटाएं। अगर वे चाहें तो आप इसे वापस कर सकते हैं और अगर वे नहीं चाहें तो इसे वापस न करें तब भी कोई बात नहीं है। समाज उनसे अपेक्षा नहीं करेगा कि आप इस धन को वापस कीजिए।
दोस्तों, ये तीन निर्णय गुजराती समाज ने लिए हैं और खासकर अखबार में मैं इन निर्णयों को पढ़ने के बाद कुछ इतना रोमांचित हो गया कि मुझे लगा कि नहीं, मुझे यह बात अपने प्रिय श्रोताओं तक बतानी चाहिए, क्योंकि हम सब ठीक है भारत के नागरिक हैं और भारत के नागरिक होने के साथ साथ हम सब समुदायों में भी रह रहे हैं। देखिए, हमारा जो पूरा का पूरा सोशल स्ट्रक्चर है वह सबसे नीचे पायदान पर परिवार है। व्यक्ति तो एक इकाई है, लेकिन परिवार में ही हम रहते हैं। तो जो सबसे छोटी जो संस्थागत इकाई है, इंस्टीट्यूशनल जो यूनिट है, वो है हमारा परिवार। इसके बाद आ जाता है हमारा समाज। अब वो समाज किसी भी आधार पर बन सकता है। समाज जाति के आधार पर बन सकता है, जगह जगह आपने देखे होंगे जातियों के आधार पर बने हैं। क्षेत्रों के आधार पर भी बन सकता है, जैसे अभी जो गुजराती समाज की मैं बात कर रहा हूं तो वो क्षेत्र के आधार पर बना हुआ है। गुजरात एक राज्य है तो उस क्षेत्र में रहने वाले लोग भाषा के आधार पर बन सकता है, यहाँ गुजराती भाषा भी हो सकती है। जो दूसरी भाषाएं हैं, जो दूसरे क्षेत्रों में जाकर के लोग रह रहे हैं, वो अपनी भाषाओं के आधार पर समाज का निर्माण कर लेते हैं। तो कुछ लोग अपने जो व्यवसाय हैं उनके आधार पर समाज का निर्माण कर लेते हैं। ये हमारी दूसरी इकाई है। और जो सबसे बड़ी इकाई है वो तो राष्ट्रीय इकाई है ही। दोस्तों, अगर आप दुनिया में घूमने कभी जाएंगे या आपके पास हो सकता है कि अनुभव हो, तो आपको एक अद्भुत बात देखने को मिलेगी, और वह यह कि आप कहीं भी चले जाइए आपको गुजराती मिल जाएंगे, गुजराती मिलेंगे। चलिए, और दूसरी कम्युनिटी के भी लोग मिलेंगे। बाहर आप जाएंगे तो आपको अग्रवाल समाज के काफ़ी लोग मिल जाएंगे, आपको पंजाबी समुदाय के लोग भी काफ़ी मिल जाएंगे, काफ़ी मिलेंगे। लेकिन वहाँ जब आप कुछ दिन रहेंगे और चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे तो वहाँ की जो गुजराती समाज के लोग हैं उनमें आपको एक बहुत अद्भुत बात देखने को मिलेगी। और वो अद्भुत बात इस मायने में कि वो जो आपस में मिलने जुलने का कार्यक्रम रखते हैं, एक दूसरे के यहाँ आना जाना, एक दूसरे की मदद करना, वो इतना अधिक होता है कि कई जब गुजरातियों से मेरी बात हुई, हम लोगों की जब बात हुई, तो उन्होंने उन्हें ऐसा लग रहा था उनके बताने से कि जैसे वो विदेश में रह करके भी अपने देश जैसा ही अनुभव करते हैं। भैया आप ऐसा क्यों अनुभव करते हैं? तो उनका कहना था क्योंकि यहाँ बहुत से गुजराती हैं, हम लोग आपस में आते जाते रहते हैं, तो लगता ही नहीं कि हम किसी दूसरे देश में रह रहे हैं। मतलब वहाँ भी उन लोगों ने अपना एक ज़बरदस्त परिवार बना लिया है। देखिए, ये सबसे बड़ा आधार होता है किसी भी समुदाय के विकसित होने का, उसके आगे बढ़ने का, उसके समृद्ध होने का। और मुझे लगता है कि शायद जो भी संगठन हो इस तरह के, यही उनका सबसे बड़ा धर्म भी है, जिसे आप दायित्व भी कह सकते हैं। सबसे बड़ा काम यही है।
बहुत से समुदाय ऐसे हैं जो अपनी तरफ से बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं अपने नागरिकों पर, यानी कि उसके जो सदस्य हैं, नागरिक तो नहीं कहना चाहिए, अपने समुदाय के सदस्यों पर वो अलग-अलग तरह के बहुत ज़्यादा प्रतिबंध लगाते हैं कि नहीं, आप ऐसा नहीं करेंगे, आप ऐसा करेंगे, आप वैसा नहीं करेंगे। इस तरह के प्रतिबंधों के बारे में बीच-बीच में आपको अखबारों में पढ़ने को मिलता भी होगा। लेकिन दोस्तों, मुझे लगता है कि ठीक है, प्रतिबंध अपनी जगह है, उसकी तार्किकता पर अलग से बात की जा सकती है। कुछ प्रतिबंध आवश्यक होते हैं, ज़्यादातर प्रतिबंध अनावश्यक होते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि किसी भी समुदाय के लिए ये तो एक प्राथमिक शर्त होनी ही चाहिए कि वह अपने लोगों की उन्नति में मदद करे, देखे कि उस समाज के लोगों, समुदाय के लोगों की ज़रूरतें क्या हैं। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो धन की कमी के कारण विवाह नहीं कर पाते अपनी बच्चियों का। ऐसे भी होते हैं जिनके पास धन की कमी के कारण स्वास्थ्य के लिए पैसे नहीं होते तो बेचारे तड़पते रहते हैं। बहुत से ऐसे होते हैं कि पढ़ाई के लिए पैसे नहीं होते, बच्चे या बच्ची उनके पढ़ने में बहुत अच्छे हैं लेकिन वे अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहे हैं क्योंकि उनकी मजबूरी है। बहुत से ऐसे होते हैं कि उन्हें काम नहीं मिल पा रहा है। तो मुझे लगता है कि हमारी जिम्मेदारी बनती है कि एक समुदाय के रूप में और यहाँ तक कि व्यक्ति के रूप में भी कि हम उनकी मदद करने के लिए आगे आएं। दोस्तों, इस मायने में भारत दुनिया के अद्भुत देशों में है। यस, अद्भुत देशों में। हमारी जो सबसे बड़ी शक्ति है, पहली शक्ति है परिवार का संगठन, कि जब भी हम किसी संकट में होते हैं पूरा परिवार मदद करने के लिए आता है। हो सकता है कि जब आपको परिवार से कुछ शिकायतें भी हों और जब साथ में रहेंगे तो कुछ शिकायतें तो रहेंगी ही रहेंगी, लेकिन कठिनाई के समय में आप देखिए कि वो सामने आता है और खड़ा होता है आपके साथ कंधा से कंधा मिलाकर। दूसरा जो संगठन है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, समुदाय, ये भारत की विशेषता है। इसीलिए कहा जाता है, आप दुनिया में कहीं भी चले जाइए कि यार भारत में जो सपोर्ट सिस्टम है ना, उसका कोई जवाब नहीं। और दोस्तों, ये मैं केवल पढ़े लिखे या समाजशास्त्रीय अध्ययनों के आधार पर नहीं कह रहा हूं, अपने अनुभव के आधार पर कर कह रहा हूं। तो दोस्तों, मैं आप सबसे अपील करना चाहूंगा कि आप सब डेफिनेटली किसी न किसी समाज के सदस्य होंगे ही होंगे, और अगर ऐसा है तो प्लीज़ आप इस तरह की बातों को, इस तरह की ज़रूरतों को अपने समुदाय के लोगों तक पहुंचाएं, उनके जो लीडर्स हैं उन्हें बताएं और इस तरह की शुरुआत कराएं, क्योंकि यह शुरुआत सही मायने में मानवीय है, सही मायने में मानवीय है। तो दोस्तों, आज की लाइफ मैनेजमेंट में बस इतना ही। नमस्कार।